हाई एवरिवन एंड प्रोफेसर जितिश ये वीडियो इंपर्टन होगा जो स्टुडेंस मिटी भाई कॉलेज में एड्मिशन लेना चाहते हैं 2022-2023 के लिए अब आपको कोई भी कॉर्सिस में अगर मिटी भाई कॉलेज में एड्मिशन लेने फिर से सुनो इफ ये वांट टो टेक एड्मिशन लेने मिटी भाई कॉलेज ये व्टो गीव दा सीटी एक्जाम कॉमन एंट्रेंस टेस्ट एक्जाम ऐसा मैं नहीं बोल रहा है ऐसा उनकी उफिशल वेबसाइट पर आया तो जैसे अगर हम उनकी उफिशल वेबसाइट पर जाते हैं दो यहां पर सबसे पहले क्या लिखावा है अनाउंसिंग मिटी बैया एनने कॉमन एंट्रेंस एक्जामनेशन 2022 और 2023 इस इस ऑफिशल वेबसाइट ठीक है यह उफिशल उनकी व इस पर होगी तो यह है कॉलेज की इंफॉर्मेशन सबसे पहले मिटी बैया एनने कॉमन एंट्रेंस टेस्ट फॉर दे स्टुडेंट सीकिंग एड्मिशन डैट मिंस जो स्टुडेंट एड्मिशन लेना चाहते ही फर्स्ट यह अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम जैसे की बीएमेस, बैफ, बीकॉम, बीएफें, बीबीएई, बैचलर अफ आर्ट्स इन मल्टी मीडिया इन मास कम्मिनिकिशन, बीएस इन कम्पुटर साइंस, बायो केमिस्ट्री, बायो टेकनोलोजी, टेकनोलोजी, साइकोलोजी, अप्लाइट स्टेटिक्स एंड डेटा इफ्यों टेक एडमिशन, एनी वन अफ दिस कोर्स, कोई भी कोर्सेस में आप एडमिशन लेना चाहते हो, तो आपका होगा CET, एन डेट विल रिक्वार टो एटेंब देब्ट कम्पुटर बेस टेस्ट होगा, कम्पुटर पहो रहो होगा, टोटल 120 कोशन होगे, 1 माक्स ए होगा, section quantitative and numerical ability 40 marks, reasoning and general intelligence 40 marks, proficiency in English language 40 marks, यहापे भी बहुत चाहर हो कि, जिसे quantitative में क्या क्या आने आ ले, number system, arithmetic, algebra, sets and functions, जिन्हों ने भी max लिया रहेगा, उनके बहुत easy होगा, trigonometry, reasoning and general, लेकिन जो students, arts से होगा, या commerce से जिन्हों ने max नहीं लिया रहेगा, उनके लिए सोड़ा स problem create कर सकता है, reasoning and general intelligence, critical thinking, verbal logical reasoning, data sufficiency, numerical reasoning, data introduction, special reasoning, third section is proficiency in English language, English, that means आपने English बहुत अच्छे तो आप easily clear कर सकते हो, error recognition, applied grammar, vocabulary, sequencing of ideas, reading the comprehension, एक चीज़ और दीवे यहां पर, total 3 passage, 400 to 500 words in passage and question will be per passage, हर question में passage होगे, 5 questions होगे, अब यहां पर एक और information दीवे, कि यह आपके exams कब होगे हो, यह आपको form fill up कब करना है, so registration for common entrances, tentative का मतलब है, यहां होता है कि, 20 तारिक से start होगे, form fill up करना, और 15 तारिक तक last year होगी, 15 जून तक, और exam का है, 1 जून से लेके 25 जून तक, तो मेरा ऐसा मानना है कि, maybe after the extra result के बाद में ही, आपके exam start होगे, यह form भरना भी मुझे लगता है, कि शायद से यहां पर 20 तमय दिया है, I think so form start हो जाएता है, कि जो students सोच रहोगे, decision ले रहोगे, कि मुझे यह college में admission लेना है, so definitely उनको यह form fill up कर नहीं पड़ेगा, और exam देना ही पड़ेगा, without CET आपको admission नहीं मिलेगा, कून सी college में, meet by college of arts, चोहन institute of science and amritbind, जिवनलाल college of commerce and economics, autonomous है, यह Mumbai initiative से ब्लॉंग नहीं करेगे, यह private ही, okay, autonomous, so अगर आपको doubt है कुछ भी, तो please comment section में mention कर सकते हो, if you are the first time visiting my videos or my channel, so please subscribe our channel for more update, आने वाले कुछ भी update के लिए, please चैनल को जरूर subscribe करो, अगर वीडियो अच्छे लगी तो please like करो, जितना हो सकते, अपने friend के साथ में share करो, और practice कर लो, अभी से set exam की, see it is set exam की, आप क्या कर सकते हो, अभी से practice कर सकते हो, कोशिश करेंगे हम आपके लिए इसके पर वीडियो जल से जल और लेके आए, आप कैसे तैयारी कर सकते हो, okay friends, so मिलते हैं next video में, thank you so much for watching my video, bye bye, कैसे जल चुआ की से तैयारी कर दो,